आईए शुरू करते हैं न्यूस परपर सफर सबसे पहले आपको दिखाते हैं इसी तस्वीरे जिनका जिक्र सरे रहा है ये तस्वीरे सुर्खियों में भी है और सोशल मीडिया पर भी है इनसे आपका बाख़बर होना बेहर जरूरी है क्योंकि चौराहे पर इनहीं की चर्चा है चर्चा पैरों से मतदान की भी है लोगसभा चुनाव की वीच गुजरात के नाडियाड में एक दिव्यांग मतदातानी सभी के लिए मिसाल पेश की दरसल अंकित सोनी नाम के इस वोटर ने अपने पैरों से मतदान किया अंकित के मताबिक 20 साल पहले करंट लगने की वज़े से उन्होंने इपने दोनों हाथों को खो दिया था लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हाथ नहीं मानी और ग्रेजुएशन के साथ सथ सीएस भी किया साथ ही अब इस लोग सभाचनाव में भी अंकित ने एक मतदाता का पूरा फर्ज निभाए पिछले 15-20 साल के पहले मुझे इलेक्टिक शौक के कारण मैंने दोनों हाथ गुमा दिये थे उसके बाद मैंने तीच अपने टीचर्स और अपने गुरू के आथिवाज से ज्वाइंग करना सुरू किया अभी मैं अपनी सारी जे वो जो क्रिया होती है वो पाउंसे करता ह मैंने अभी अभी आपने देखा कि मैं 15-20 साल से यही फक्त से आउंसे मद्दन करता रहा हूं तो मेरे आंकर नम्रों अपिल है आप नजीगी बूच के जाईए और अपना कीम्ति वो देख रही है बिहार के बगहा में एक निर्दले प्रत्याश्य ने अनुखे तरीखे से नामंकर पत्र दाखिल किया दरसल बालमेकी नगर लोगसभा सीट पर निर्दले उम्मीदवार सयद हवारी ने गधे पर बैठ कर और गले में जूते चपल की माला पहन कर अपना पर्चा भरा इसे जोड़ा एक वीडियो भी तोश्र मीडिया पर वाइरल हो गया इस दोरान उन्हें देखने के लिए कई लोग उम्ड़े राजस्तान के जोधपूर में एक महला ने चार बच्चों को जन दिया महला की डिलिवरी वहां के उम्मेद अस्पताल में सिजेरियन हुई बताया गया कि सभी बच्चे डेर से पौने दो किलो के वजन के हैं फिलहाल इन बच्चों के जिहत पर डॉक्टर नजर बनाए हुए हैं मद्य प्रदेश के सीहोर में साड़ी तीन फीट के समिय उल्लाह और उनके तीन फीट के भाई हबिव उल्लाह ने मतदान किया इस दोरान उनकी तीन फीट की बहन शाहेदा ने भी वोट डाला समिय उल्लाह की उमर चपन साल तो हबिव उल्लाह की उमर पैसट साल है वह उनकी बहन शाहेदा अर्शट साल की है इन तीनों भाई बहनों ने बोट डालने के बाद दूसरों को भी मतदान के लिए प्रेरित किया यूपे के संभल में एक यूवक ने अनुख अंदास में मतदान किया दरसल ये यूवक वहाँ घोड़े पर बैठकर पोलिंग बूट पहुंचा और उसने अपना बोट डाला इस यूवक ने बताया कि वो अलग तरिखे से बोट करना चाहता था देश के विगास के लिए देश के तरके के लिए और और मतला हमारा नया दरसल आया है बोट डालने के लिए जन्दगी का सफर सुहाना हो इसके लिए साफधान रहना जरूरी है रोज मरा क्यापा धापे में कुछ देर बैठकर सोचना समझना भी जरूरी है कि आपके आसपास क्या हो रहा है और जो कुछ हो रहा है उससे हमारे जन्दगी हमारा परिवार कैसे प्रभावित हो सकता है इसलिए हॉर्ण बजाकर बाखबर करने वाली खबर जरूरी होती है और आज की एक खबर भीशन गर्मी और उससे होने वाले नुकसान से जुड़ी है लोग सबाचुनाप के तीसरे चरण के लिए वोड डाले गए ग्यारह रज्यों और केंदर शासित प्रदेशों के तरान्वी सीटों के लिए लोगों ने तप्ती गर्मी में लाही में खड़े होकर मतदान दिया एमदाबाद में प्रधाय मंतरी मोदी और ग्रिह मंतरी अमिश्राह ने भी मतदान किया लेकिन भीशन गर्मी और लू के फपेडों से लोग परिशान हो रहे हैं हालाथ तो ये भी हैं कि भीशन गर्मी के वज़े से लोग बेहोश तक हो जा रहे हैं इसे को देखते वे स्वास्त मंद्राले ने हीट फेव को लेकर गाइड लाइंस जारी की है और खुद को हाइडरेट रखने के लिए भरपूर पानी पीने की सलाह दी है लिहाजा तप्ती गर्वी से बचने के लिए खुछ सतर्क हो जाएं और दूसरों को भी सापधान करने के लिए हौन बचाएं मई के महीने में गर्मी ने अपना रंक दिखाना शुरू कर दिया है बदन को जलाने वाले चलचला दी दूए और गर्म हवा के धपेड़ों में अब बाहर निकलना मुश्किल हो गया है बाहर ऐसी लूचल रहे है मानुसुरज खुस्से में बैठा आग उगल रहा ऐसे में कौन घर से बाहर निकलना चाहता है लेकिन लोगचंत्र के सबसे बड़े महापर्व में लोगधूप में कतारों में खड़े होकर मतदान कर रहे है लोग सभा के तीसरे चरण के लिए 11 राज्जियों और केंद्र शासित प्रदेशों की 93 सीटों के लिए पोर्ट डाले गए सबह सबह प्रधान मंत्री मोदी और ग्रह मंत्रे अमिट शाह ने भी एहमधाबाद में मतदान किया साथ ही लोगों से रिकॉर्ड मतदान की अपील भी की मैं इसमें योगदान देने वाले कि लोग तंतर के महा यग्यम है जो भी जितनी आहूती दे रहा है सब अभिनंदन के अधिकारी है मैं फिर से देश्वासियों को यही कहता हूँ कि आज गुजरात में और जहां जहां चुनाव का मतदान का दिवस है बहुत भारी मात्रा में मतदान करे लोग तंतर के परवो को मनाए अप्रेल में गर्मी के मौसन के शुरवात से ही इस बार हीट वे यानि लू चलने लगी है इस चुनावी प्रक्रिया पर भीशन गर्मी और लू का प्रभाव साफ दिख रहा है पहले दो चुरण में कम मतदान ने आयूग के साथ पाठियों को भी चंतत कर दिया है दिल्ली समय देश भर की कई रज्जों में पारा चालिस डिग्री सेल्सियस पार कर गया है अगर ऐसा ही मौसम रहा तो आने वाले दिनों डिहाइड्रेशन के मरीजों की तादाद बढ़ सकती है दिल्ली अंसयार में पारा एक बार फिर से बढ़ने लगा है ये बढ़ती गर्मी लोगों को सता रही है क्योंकि पारा चालिस के पार है अप्रेल जहां ठंडा ठंडा कूल कूल रहा था वहीं मई के शुरुआत नहीं लोगों को परिशान करना शुरू कर दिया इस बीच मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में अभी गर्मी बढ़ती जाएगी मई के साथ पारा तो बढ़ेगा ही साथ ही हीट वेवस भी चल सकती है लेकिन फिलाल आने वाले पास से साथ दिन ऐसी कोई स्थिती नहीं बनी हुई है वहीं अगर हम दिली से सटे लागों की बात करें जैसे राजिस्थान हर्याना पंजाब यहां पर भी पारा बढ़ने लगा है इस बीच राहत भरी खबर उडिसा और पश्चम बंगाल के लिए है जहां बीते एक महिने से हीट वेवस को लेकर रेड अलर्ट जारी था लेकिन अब वहाँ पर बारिश होने वाली है और बारिश के साथ जो हीट वेवस की परिस्थितिया है वो बदलेंगी इस बीच दक्षन भारत के राज्यो में भी हीट वेव से लोगों को थोड़ी रहाथ ज़रूर मिलेगी हीट वेव के बढ़ते हुए प्रकौप को देखते हुए केंद्रिय स्वास्तिमंत्राले ने गाइडलाइन चारी की है स्वास्ति मंत्राले ने तोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट शेर किया है इस पोस्ट के जरीए हिल्थ विनिस्ट्री ने लोगों को हीट वेव से बचने के लिए खुद को तयार करने को कहा है साथ ही अगर गर्मी के चलते आपको घबराहट जैसा कुछ भी मैसूस हो रहा है तो खुद को हाइडरेट रखने की सलाहती है खुब पानी पीने, लूस कपड़े पहने, ठंडी जगए पर रहने को कहा है इसके अलावा अगर कोई बेहूशी की अवस्था में हो, तो उस स्थिती में उसे उसी वाक्त पानी ना पिलाने का निर्देश दिया है एक्सपर्ट्स की माने तो बेहूश वेक्टी को पानी निगलने में दिक्कत होती है ऐसे में ये पानी पेट की बजाए लंक्स में प्रवेश कर सकता है। ऐसे में उस व्यक्ति को सांस लेने की तकलीफ हो सकती है। साथ ही उसे निमोनिया होने का भी खत्रा बढ़ सकता है। अगर व्यक्ति को पानी या फ्लॉइड गलत तरीके से दिया गया है तो बलड स्ट्र प्रीम में एलक्ट्राइट्स का औसंतुलन पैदा कर सकता है। इससे हार्ट संबंधी देखाते हो सकते हैं। इसके अलावा व्यक्ति की बेहोश होने का असली कारण क्या है? इसे पता लगाने में भी देरी हो सकते है। ऐसे में बड़ा सवाल है कि गर्मी से अगर कोई व्यक्ति बेहोश हो गया तो उस वक्त क्या करना चाहिए? अगर कोई बेहोश हो तो इमर्जेंसी के सिचुएशन में व्यक्ति के सिर को धीरे से एक तरफ जुका कर और टुड़ी को थोड़ा उबर उठा दे। इससे श्वसं तंत्र का रास्ता खुला रहेगा। वहीं बेहोश व्यक्ति को अगर उल्टी हो रही है तो ये पोजिशन उसका दम घुटने से बचाता है। इस दोरान ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि बेहोश व्यक्ति सांस ले पा रहा है या नहीं। अगर सांस नहीं आ रही है तो उ हीट वेव भी चल रही हो। ऐसे में लूसे डेहडरेशन, डायरिया, सरदर्थ और स्किन पर घ्मोरिया जैसी समस्याएं हो सकते हैं। ऐसे में जब भी घर से बाहर निकले तो अपने साथ ठंडे पाने की बोटल, संग्लासेस, संस्क्रीन, ओरस का घोल, छाता या टूपी, सि हमारे पाचंत अंतर परफिस का बुरा असर बढ़ता है। यही कारण है कि हजारों लोग हर साल हीट वेव की चपेट में आकर बीमार पढ़ते हैं और दुनिया भर में सैक्रों लोगों की मौत भी हो जाती है। दिली NCR के साथ देश के तमाम राजियों में आप पारा एक बार फिर से बढ़ने लगा है। आने वाले दिनों में मौसम का क्या हल रहेगा? क्या गर्मी और बढ़ेगी या दिली NCR में भी लू चलने की संभाव ना है? हम समझेंगे मौसम विग्यानिक डॉक्टर नरीश क कमार से. सर कल से हम देख रहे हैं कि पारा थोड़ा सा बढ़ा जरूर है. क्या दुली NCR में लू चलने की संभाव ना है? घर में और बढ़ेगी? देखिए चलिए हम सबसे पहले पूरा एंटायर नॉर्थ-फ्वेस्ट इंडिया की बात करते हैं. इस सीजन में नॉर्थ-फ्वेस्ट इंडिया में कंटिन्यूज वेस्टन डिस्टरिमेंस आने के कारण जहां तो थोड़ा रेनफाल होता रहा, जहां बीच में पिर्कुलोडी होता रहा, इसके करण टमप्रेश्चर बहुत जादा बड़े नहीं और मैक्सिम टाइम एबन फोटी भी हार्ली टच किये, अगर आप आज का सिन्यारियों के बात करेंगे तो आज के दिन अंकुलूडिंग एंसियर दिल्ली, राजस्थान, पंजाब, सोथ पंजाब स्पेस्पिकली, हर्याना, उत्रप्रदेश में जो टमप्रेश्चर 40 डिग्री से जादा है, अगर आप एंसियर दिल्ली के आने वाले दिनों की बात करेंगे तो हमारा अनमान है कि जो टमप्रेश्चर हैं, वो 41, 42 डिग्री के पास रहने का हमारा जादा अनमान ह मौसम विभाग की माने तो राजस्थान, मध्यप्रदेश, गुजरात, विदर्भ, तमिलनाडू, तिलंगाना और करनाटर के कुछ हिसों में हीट वेव का दौर जारी रहेगा, इसके अलावा पश्चर मंगाल में आन्धी और बारिश के संभावना जताई गई है लेहाजा भीषण गर्मी और लू के थपेड़ी से बचने के लिए खुदसातर खो जाएं और दूसरों को भी साब्धान करने के लिए खौर्ण बचाएं दिल्ली सीनी तुझा, गुट बिंस टुडे गर्मी और लू के थपेड़ों की वज़े से अगर कोई व्यक्ति बेहोश हो जाता है तो अफरा तक्वीमन चाहती है लेकिन ऐसे में क्या करना चाइए और क्या है विशिशभ्णियों की राय आईए जानते हैं किसी भी मौसम में कोई भी व्यक्ति अगर बेहोश होता है, हमें कभी भी गल्ती से उसको बेहोश अवस्ता में पानी नहीं देना चाहिए क्यों? बिल्कुल सिंपल सा एक उसका है कि बेहोश व्यक्ति अगर होगा तो उसके उसकोई स्वैलो करने की या उसको निगलने की उसकी ताकत नहीं होगी और यह जो हमारा दिया हुआ जो पानी होगा वो उसकी सांस की नली में जाके उसको चोक कर देगा जिससे कि उसकी साडनली वो बाकी और किसी चीज से चाहे उसको नुकसान होना हो लेकिन इस हमारे एक्शन से जो कि हमने विद वेरी गूड इंटेंशन हमने की है और हमने उसकी मदद करने के लिए हम आगे बढ़े हैं वो इंटेंशन पेशन्ट के लिए बहुत खराब साबित होगा खतरना की नहीं और कभी-कभी उसकी जान भी उस हमारे एक्शन से जा सकती है कुलगाम में सुरुक्षबल को बड़ी काम्याबी आई आपको सीदे लिए चलते हैं न्यूज एक्स्प्रस वेपर इस दोरान बीजेपी नेता विनोत तावडे और अनिल बलू ने भी मौझूद रहे शेखर सुमन ने कहा कि कल तक उन्हें ये नहीं पाता था कि वो आज यहां बैठेंगे शेखर सुमन की राजनीती में ये दूसरी पारी है इस दोरान दिगजों ने भी मतदान किया मध्य प्रदेश के बोर्व सीम और विदेशा से बीजेपी उमीदवाई शवरा सिंग चोहान ने अपने परिवार के साथ सीहोर में वोट डाला उधर गायक अरीजीत सिंग ने पश्रमंगाल के मुश्रिद अबाद में मध्यदान किया वो स्कूटी पर अपनी पतनी के साथ पोलिंग बूथ पहुँचे थे जम कश्मीर के कुलगा में सुरक्षबल को एक बड़ी कामया भी मिली दरसलिक मुटभेड में दस लाग के इनामी बासित डार समे तीन आतंकियों को धिर कर दिया गया बासित ने पिछले पांच साल में वहां कश्मीरी पंडितों और बाहरी लोगों को निशाना बनाया था वो लश्कर से जुड़े आतंकि संगठन टीरेफ का कमांडर था गुजात के महिसागर में एक दूले ने शादी से पहले मतदान का करतावे निभायर नयन भाई डामोर ने बगगी पर बैठ कर वोटिंग करने पहुचे इस दौरान नयन भाई के साथ उनके पिता जे सिंग भाई डामोर और मा लाडुबेन भी मौजूद रही उत्रकन में भगवान केदारनाथ की डोली फाटा पहुच गई इस दौरान वहां बड़ी संख्या में श्रधालो मौजूद रहे जगे जगे बाबा की डोली का जोरदार स्वाकत किया गया अब बुद्वार को डोली यहां से अपने अगले पढ़ाव गौरी कुंट के लिए प्रस्थान करेगी केदारनाथ की ये डोली अपने श्रीत कालिन गद्यस थल उनकारेश और मंदिर से केदारनाथ के लिए रवाना हुई थी बाबा केदारनाथ के कपार दस मईए को खुलेंगे बिहार के बगहा में एक रिटार्ड फॉजी रमेश परसाद ने बैल गाड़ी पर सवार होकर अपना नमांकन पत्र दाखल किया इस दौरान उनके साथ कुछ रिटार्ड फॉजी भी मौजूद रहे रमेश परसाद यहां की बाल में की नगर सीट से चुनाव लट रहे हैं खबरों के एक्स्प्रिस पे से आगे रुकरते हैं सियासी धाबे का जहाज की सबसे दिल्चस्प खबर मौजूद है लोग सबाचराव के तीसरे चरण के वोटिंग हो गई है अब चार चरण के वोट डाले जाने बांकी है लेकिन इसी भी चारक्षन के डार सियासी दलों को एक दूसरे पर हमला करने की धार दे रही है लालू यादव ने मुस्लिम आरक्षन की हमायत की तो प्रधान मंत्री मोदी और बीजेपी ने इस बहाने कॉंग्रेस और इंडिया गडवन्धन पर हमला शुरू कर दिया हाला कि लालू यादव ने बाद में सफाई दी और कहा कि आरक्षन का धार्मी का आधार नहीं हो सकता लेकिन बीजेपी ने कहा कि करनाटक में OBC का आरक्षन चीनकर धर्म के आधार पर मुसल्मानों को आरक्षन क्यों दिया जा रहा देश में हो रहे लोगसभा चुनाव के तीस्टे चरण में 11 राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों की 93 सीटों के लिए वोट डाले गए और सभी दल अपनी अपनी जीत के दावे कर रहे हैं लेकिन इसे भी सियासत में मुसलिम आरक्षन को लेकर घमासान मचा हुआ है कॉंग्रस नेता राहूल गांधी सामजिक न्याय, जातिगत जनगर्ना और अल्पसंख्यकों के कल्यान की बाद जरूर कर रहे है मगर मुसल्मानों को भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए, इस पर कभी खुल कर नहीं बोले लेकिन बिहार के पूर मुख्यबंतरी आजेडी मुखिया लालू प्रसाद यादव ने ये बोलकर गुगली पेग दी कि मुसल्मानों को भी आरक्षन मिलना चाहिए जहन पर इस साइब बात आ गई है, इस तरह का बात बता है यूं तो चनावी बिगुल बजने के साथ ही, प्रधान मंत्री मोदी ने कॉंग्रेस पर हमला शिरू कर दिया था कि कॉंग्रेस, S.E.S.T. और O.V.C. का आरक्षन चीन कर मुसल्मानों को देना चाहती है चारा गोटाले में जिन्हें अदालत ने दोशी करार दिया, उन्होंने आज मिडिया के सामने साथ साथ कहा है कि इंडी गड़मंदन की सरकार आई, तो देश में मुसल्मानों को आरक्षन देंगे प्रधान मंत्री मोदी और बीजेपी के हमलों को तेज होता देख लालू ने मुसल्म आरक्षन मुद्दे पर सफाई पेश की, लेकिन वो बीजेपी पर हमला करने से नहीं चुके अंडल कमिशन मैंने लागू किया था, अरक्षन समाजिक अधार होता है, धरम अधार नहीं होता है अटल विहारी बाजपेज इनने समिधान समिक्षा आजोग बना दिया था मुस्लिम रिजर्वेशन को लेकर लालू ने तो सफाई दे दी, लेकिन बीजेपी को एक नया चुनावी हतियार मिल गया कॉंग्रेस हो, सपा हो, आरजेडी हो, डियमके हो, इस सभी नेशनल कॉंफरेंस हो, इस सभी एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं जिनकी भावनाएं हिंदूओं के विरोध में जाती हैं, भारत की आस्ता के विरोध में जाती हैं जिनका चरित्र तुस्ट्री करन की नीती को पोशक करने वाला, ऐसे लोगों से इस से ज़्यादा उमीद नहीं की जा सकती है उधर करनाटक में लागो मुस्लिम आरक्षन पर कॉंग्रिसी खेमा अपनी दलील दे रहा है कॉंग्रिस का आरोब है कि बीजेपी मुस्लिम आरक्षन पर लोगों को गुमराह कर रही है कॉंग्रिस पार्टी ने जो आरक्षन दिया है करनाटका में, जिसकी आलोशना कर रहे हैं प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री ये सामाजिक और आर्थिक पिश्ड़ापन के आधार पर दिया गया है, धरम के आधार पर नहीं, सर्वे किया गया, किस तरह से वो सामाजिक और आर्थिक पिश्ड़ापन है उनको, और इस समाज को तीन हिस्से में बाटा गया, बैकवर्ड, रेलेटिवली मोर बैकवर्ड और उसके आधार पर आरक्षन दिया गया है असली सवाल यह है कि प्रधान मंतरी इस पर कुछ बोलते नहीं है ग्रिव मंतरी इस पर कुछ नहीं बोलते है लोकसवा चुनाव के तीन चरणों की वोटिंग हो चुगी है अभी चार चरणों की वोटिंग बांकी है लेकिन मुसलिम आरक्षन को लेकर सियासी घमसान और तेज होता जा रहा है बीजेपी और कॉंग्रिस सहित बांकी दल एक दूसरे पर हमलावर है लेकिन सवाल है कि क्या मुसलिम आरक्षन का ये सवाल मतदाताओं पर असर डाल पाएगा या वो अपने मूल मुद्दो को लेकर ही ईवी एम का बटन दबाएंगे बीरो रिपॉर्ट गुड न्यूस टुड़े न्यूस पत पर आगए है धन बाजार जहां शेर बाजार से लेकर कारुबार तक कि सब ही एहम खबरे होती है और इसका सीधा रिष्टा आपकी आमदनी आपकी जेब से होता है तो तेज रतार खबरों के बीचे जरूरी खबरे चूट न जाए इसलिए सीधे आपको लिए चलते है धन बाजार हाफते के दूसरे कारोबारे दिन शेर बाजार में गिरावट देखने को मिली सोने चांदी के भाव चुड़े दिल्ली सर्राफा भासार में सोना 200 रुपे महिंगा हुआ इसके साथ यब दिल्ली में 10 प्रम सोने की केमत बढ़कर 72,450 रुपे हो गई में चांदी भी 700 रुपे महिंगी हुई अब एक किलो चांदी के खिमत 85,000 रुपे तक पहुँच गई अगर आप गाड़ी खारिदने की सोच रहे हैं तो आपके लिए अच्छे खाबर है न्यूस पत के सफर में अब सोचल अड़ा करूप करते हैं जहां आज बात होगी नौईडा गाज़ेबाद को मिलने वाली नई सौगात की उत्तर प्रदेश सरकार नौईडा गाज़ेबाद में नाइट लाइफ को बढ़ावा देनी की तैयारी कर रही है मीडिया रिपोर्ट के मताबिक NCR में शामल यूपी के नौईडा गाज़ेबाद शहरों में नाइट लाइफ का समय बढ़ाया जा सकता है माना जा रहा है कि अगले महिने यानि की जून से नौईडा और गाज़ेबाद में बार सुबह चार बज़े तक खोलने की अनुमती दी जा सकती है अभी नौईडा और गाज़ेबाद में रात एक बज़े तक ही बार खोलने की जाज़त है जबकि दिल्ली के साथ ही इंसियार में शामल हरियाना के गुरुग्राम और फरीदाबार शहरों में दे रात तीन बजे तक बार खुले रहते रिपोर्ट के मताबिक नॉइडा रेस्टरंट ओनर्स असोसीशन ने सुबह चार बजे तक बार खुलने की परमिशन मांगी है इस मामले में उत्तर प्रदेश एक्साइज कमेशनर ने पांस सब्दस्यों की एक कमिटी बनाई है जो कि 15 दिन में अपनी रिपोर्ट सौपी की नॉइडा के डिस्ट्रिक्ट एक्साइज ओफिसर ने माना है कि नॉइडा गाज़ेबाद में अभी लोग देर देर रात तक पार्टी नहीं कर पाते और इसके लिए उन्हें दिल्ली अफिर गुरुगराम जाना पड़ता है एसे में नाइट लाइफ के घंटे बढ़ाने से नॉइडा गाज़ेबाद में लोगों को देर रात तक पार्टी करने की सुविधा तो मिलेगी हैं साथी सरकार का राजस भी बढ़ेगा इसके साथ ही एक्साइज डिपार्टमेंट नॉइडा करिज नॉइडा में बने आईटी पार्क्स के फूर एंड बेवरिच आउटलेट्स को पर्मनेंट लिकर लाइसेंस देने की तयारी में है एक्साइज ऑफिसर ने बताया कि आने वाले समय में जेवर एपोर्ट बने से शहर में कई बड़ी कामपनी आएंगी कई लोग जॉब पर रखे जाएंगे ऐसे में नाइक लाइफ में सुधार की जरुरत होगी जानकारी के मताबिक साल 2020-2024 में गौतम बुदनगर का एक्साइज रिविन्यू 1975 करोड़ों पे था एक्साइज ऑफिसर ने कहा कि अगर कमिटी के सफारश लागो हुई तो अगले साल गौतम बुदनगर के एक्साइज रिविन्यू में 40-45 फीस सदी की बढ़ोतरी हो सकते है जाहिर है नौटा और गाजेबार शेहरों में नाइक लाइफ के घंटे बर्णे से यहां रहने वाले लोगों की लाइफ और हापनिंग हो जाएगी इस मुद्धे पर हमने कुछ लोगों से बात की और उनकी राय जाने है अब जिस तरीके का एक सरकार फैसला लेने वाले के आने वाले समय पर जितने भी बार जैनौटा में वो चार बज़े तक खुलेंगे इस पर आपका क्या विचार है मुझे नहीं लगता यह सही फैसला है सरकार का चार बज़े तक अगर बार खुलेंगे तो वो लोग पांच-छे बज़े तक सोईंगे और देन उठेंगे बारा एक वे तक अगेंस नेचर मुझे लग रहा है कि पूरा लाइफस्टैल या तो सेग्मेंट स्पेसिफिक के टार्गेट हो रहा है या कि कुछ लोग के लिए क्योंकि ओफिस वर्किंग टाइम डिफरेंट है सब चीज के लिए टाइम है तो या तो फिर आप रात को खोल रहे हैं ताप सौपिंग भी मॉल भी आप खोल दो रात को कि सब लोग भी रहे हैं एक तो सुनसान हो जाती है बारा एक बज़े के बाद उस टाइम ड्रिंक करके आप सबकों पे जा रहे हैं तो मुझे नहीं लगता उतना पॉजिटिव सरकार का यह है दिल्ली का थुरा साथ डिफरेंट है तो और भी बहुत सारी बच्चे जाते हैं फैमिली में चोटे-चोटे बच्चे भी जाते हैं तो उन सब को दिक्कत होगा जैसे गल से जाती है तो देड लेट नाइट आना अकेले फिर जाना बहुत सारी चीज़े है, रिस्क है किल लोंब कोई बात हो जाए, एकसिडेंट हो जाए, कौन देगे, बहुत अरी चीजी है, तो प्रालेम तो है, रेवन्यू एक अलग शीज है, अगर आगर बिजनिस पॉंट अप व्यू से बात करें, तो वो तो एक अलग शीज हो गई, तो उसके बाद अगर वो जोब पर नहीं जा पहेंगे तो फर उनके सैलरी कट्स बहुत सारी चीज़े आती हैं तो बहुत सारी चीज़ें देखने पढ़ेंगी बहुत सारी यूश्वेस करने पढ़ेंगे और फिर एक्सिदेंट वगेरा भी होएंगे तो बहुत सारी चीजे हैं मेरे हिसाब से वो गलत है क्योंकि इसे एक्सिदेंट केसिस बढ़ेंगे रेप केसिस बढ़ेंगे लड़कियां सेफ नहीं रहेंगी तो मेरे हिसाब से तो यह ठीक नहीं है I think कि दो बज़े is a very good timing बट चार बज़े बहुत हजार इसकी है क्योंकि रोड पे एक्सिदेंट भी होते है और पुलिस के not always go there and अपना line of action नहीं कर सकते है तो इसलिए बेटर कि दो बज़े ते एक time limit set करके रखे ओनलाइन परजी लोन आप पर अलर्ट सरकार ने ओनलाइन लोन से जुड़ी एक अप को लेकर अलर्ट जारी किया प्रहमंत्राले से जुड़े एक social media handle साइबर दोस्त ने चेतावनी जारी की इसके मताबिक फिन स्कोर, क्रेडिट स्कोर, मैनेजर अप से दूर रहे ये एक फर्जी एप है और इसमें विदेशे लिंक की संभावना है सरकार का कहना है कि इस एप से किसी भी तरह का लोन ना ले और ना ही क्रेडिट स्कोर चेक करे साइबर दोस्त हैंडल के जर्ये सरकार साइबर अपराधों पर जागरुकता का काम करती है BSNL के ग्रहकों के लिए एक अच्छे खबर है तरहसल वो इस साल अगस्त से पूरे देश में 4G सेवा की शुरुआत कर देगी ये बात खुद BSNL के अधिकारियों ने कही 4G सेवा के लिए BSNL ने TCS और C. के साथ साज़ेदारी की है हाल ही में पंजाब समेत कुछ जगहों पर BSNL ने 4G सेवा की शुरुआत भी करती है अपने 4G और 5G नेटवर्क के लिए BSNL देश भर में करीब 1.12 लाग टावर इंस्टॉल करवाएंगी देश में लोगतंतर का पर गूगल ने भी सेलिब्रेट किया दरसल तीसरे चरण के चुनाव को लेकर गूगल ने एक डूडल बनाया इसमें पहले की तरह गूगल के दूसरे ओ की चकर स्याही वाली उंगली बनाई गई है ये भारत में वोट डालने का प्रतीक है क्योंकि वोट डालने के बाद देश में मद्दाताओं के उंगली पर नीमी स्याही लगाई चाती है और अब रूग करते हैं प्रगती मारका जहां ऐसी खबरे हैं जो के देश की तरक्की प्रगती और लोगों की काभील ये दिखाती है दिले हाई कोट ने बच्चों की साइबर सुरक्षा को लेकर एक एहम टिपने की है जिसमें कहा गया है कि अब बच्चों को गुड टच और बैट टच के साथ साथ वर्च्वर टच के बारे में भी जागरूप करना ज़रूरी है ताकि बच्चे डिजिटल दुनिया में अपनी नजी जानकारी शेयर करने से बच्चें और संपर्थ में आए लोगों से होने वाले अंजान खतरों से सतर करें गुड टच बैड टच अब तक आप गुड टच और बैड टच के बारे में सुनते आ रहे हैं बच्चों को बताते समझाते आ रहे हैं स्कूलों में भी से पाठिक्रम के दहर्ट शामिल किया गया है ताकि बच्चे सुरक्षत रहें घलत मान सकता के शिकार नबने लेकिन आज के बदले तकनी की परिवेश में सर्फ गुड टच और बैड टच को समझना काफी नहीं है टच सिखाना भी सरूरी है ये बात दिल्ली हाई कोट ने अपने एक टिप पड़े में कही है आज की डिजिटल दुनिया में लगभग हर शक्स इंटरनेट से जुड़ा है जहां उंगलियों के शारे पर दुनिया के कोने कोने तक पहुँच बन रही है और इसके साथ ही साइबर क्राइम का ग्राफ भी बढ़ रहा है जिसके सबसे ज़्यादा शकार बच्ची होते हैं ऐसे में दिल्ले हाइकोट ने बच्चों को वर्च्वल टच के बारे में भी जागरूख करने की सलाह दी है हाइकोट ने एक मामले में अपनी टिप पड़े में कहा कि आज के डिजिटल दौर में नाबालिकों को वर्च्वल टच के बारे में भी जागरूख किया जाना चाहिए बच्चे डिजिटल दुनिया में कैसा वेभार करें इस बारे में भी उन्हें अच्छे से बताना चाहिए साथ एकोट ने कहा कि साइबर जगत में किन के साथ संपर्क रखना है और कैसे सुरक्षत रहते हुए अपनी नीजी जानकारियां बचानी है इस बारे में भी उन्हें समझाया जाना चाहिए मानिय न्याले ने कहा है कि हमें अपने बच्चों को गुड टच बैट टच बचताने के साथ साथ एक स्टेप और आगे आ करके अब सोचने की जरूरत है क्योंकि बर्तमान में जो एक वर्चुल दुनिया है तो हमारे बच्चे बहुत सारी वर्चुल क्लास भी अटेंड करते हैं तो वहां पर अगर कोई उनको गलत कॉंटेंट सेंड कर रहा है वल्गर चीज़े सेंड कर रहा है या उनसे वल्गर बात कर रहा है बहुत सारी चीज़े ऐसी हो सकती है जो कि हमारे बच्चों को नहीं पता है, तो उनको अब वर्चुल टच बताना भी जरूरी है, जिसके लिए प्रॉपर टीचिंग भी जरूरी है, प्रॉपर उनकी केर और पेरेंट्स का बच्चों के साथ कनेक्ट रहना भी जरूरी है। वो कौन लोग हैं? उनकी पहचान सही है या खलत? कहीं वो साइबर ठग तो नहीं, क्योंकि आम तोर पर साइबर ठग तोशल मीडिया पर अपना फरजी अकाउंट चलाते हैं. नाबालिक बच्चों को नहीं मालुम होता कि वो जिनके संपर्क में हैं, वो उन्हीं शारेरिक औ इसके बारे में नॉलज होना भी जोरी है, इससे लोग मिस गाइड भी हो रहे होंगे, सफर भी कर रहे होंगे, तो बहुत जुरूरी है फिर तो इन्फरमेशन. बच्चे तो आजकल बहुत जादा इक तो डिस्ट्रैक्ट भी हो जाते हैं, तो उन लोगों को इसके बारे मे बच्च के बारे में बता रहे हैं, बट वर्जोल टेच के बारे में नहीं बता रहे हैं, तो हो सकता है कि उन्हें इस चीज की नॉलेज नहीं है, तो उन्हें कोई कुछ भी बोलता है, तो वो अपने पेरेंस से नहीं बता पाते हो, वो अंदर ही अंदर उन चीजों को लेक गर्द विए तिक्निलाजिक एस दौर में बच्छों को साइबर दुनिया से दूर नहीं किया सकता है लेकिन उन्हें जाग रुप कर इसी दुनिया में सुरक्षट किया जा सकता है इससी के साथ मेरे बरे शबता जाके साथ विन Created थ्रोड फैर और शिन अटो कर रो